कब दस्तक देगा मानसून? मौसम विभाग ने हाल ही में मानसून को लेकर पूर्वानुमान जताया था। वहीं अब विभाग ने मानसून को लेकर नया अपडेट भी जारी कर दिया है। मौसम विभाग के मुताबिक अभी मानसून अंडमान निकोबार में दस्तक दे दी है, जिसके चलते बीते 24 घंटों के दौरान केरल के तिरुवनंतपुरम में तेज बारिश हुई। हालांकि ये प्रीमानसून बारिश है, मानसून आने में अभी समय है। भारतीय मौसम विभाग आईएमडी के मुताबिक मानसून अंडमान निकोबार पहुंच गया है। 31 मई तक यह केरल पहुंच जाएगा। पिछले साल भी मानसून ने अंडमान निकोबार द्वीप समूह में 19 मई को ही दस्तक दी थी, लेकिन केरल में 9 दिन देरी से 8 जून को पहुंचा था। इस साल मानसून सामान्य तारीख से पहले ही केरल में दस्तक दे सकता है। वैसे केरल में मानसून आने की सामान्य तारीख 1 जून है। घोषित तारीख में चार दिन कम या ज्यादा होने की गुंजाइश रखी गई है, यानी मानसून 28 मई से 3 जून के बीच कभी भी आ सकता है। आईएमडी के अनुसार मानसून के मध्य प्रदेश में 16 से 21 जून और राजस्थान में 25 जून से 6 जुलाई तक पहुंचने के आसार हैं। वहीं यूपी में 18 से 25 जून और बिहार झारखंड में 18 जून तक पहुंच जाएगा। आईएमडी के आंकड़ों के मुताबिक बीते 150 साल में मानसून के केरल पहुंचने की तारीखें काफी अलग रही हैं। 1918 में मानसून सबसे पहले 11 मई को केरल पहुंच गया था, जबकि 1972 में सबसे देरी से 18 जून को केरल पहुंचा था। बीते चार साल की बात करें तो 2020 में मानसून 1 जून को, 2021 में 3 जून को, 2022 में 29 मई को और 2023 में 8 जून को केरल पहुंचा था। Bureau report Market Times TV. Bureau report Market Times TV.